Hello everyone, welcome to my channel vichitra jagat. आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे आइलैंड के बारे में बात करेंगे जिस पर दो अलग देशों का बराबर अधिकार है, जबकि सभी आइलैंड्स पर किसी एक ही देश का अधिकार होता है। हम बात कर रहे हैं फ्रेंच और स्पेन की। इन दोनों देशों ने ऐसा समझौता किया है कि साल के छः महीने pheasant island पर France का अधिकार होता है तो वही बाकी के छः महीने स्पेन का अधिकार रहता है। pheasant नाम का ये आइलैंड स्पेन और फ्रांस को अलग करने वाली बिदासोआ नदी पर स्थित है। लगभग 300 वर्ग मीटर में फैला इस आइलैंड पर करीब 350 सालों से ये परंपरा चली आ रही है। pheasant एक मैनमेड आइलैंड है और दोनों देशों के बीचों बीच होने के कारण इसे न्यूट्रल टेरिटरी माना जाता है। स्पेन और फ्रांस के बीच जंग खत्म करने के लिए 1659 में इस आइलैंड पर पीस ट्रीटी हुई थी, जिसे पिनास संधि कहा जाता है, और ये संधि शाही शादी से पूरी हुई थी। दरअसल फ्रांस के किंग लुइस चौदह ने स्पेन के किंग फिलिप चार की बेटी से शादी की थी और तब ये तय हुआ था कि इस आइलैंड पर दोनों देशों का बराबर अधिकार रहेगा। 1 फरवरी से 31 जुलाई तक इस आइलैंड पर स्पेन का अधिकार रहता है। इसके बाद फ्रांस के अधिकार में चला जाता है। ये आइलैंड आम लोगों के लिए खास मौक़ों पर ही खोला जाता है, लेकिन पानी का बहाव इस आइलैंड का आकार छोटा कर रहा है। जब नदी का पानी बिल्कुल घट जाता है तो स्थिति ऐसे हो जाती है कि लोग पैदल ही चलकर फ्रांस से स्पेन और स्पेन से फ्रांस जा सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक और शेयर करने के साथ-साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में एक और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।